क्यों उतारे?
मैं उनकी हालत देखी, जिस पर घर की हालत देखी तो मैंने बोला मैं क्या करना इधर, इसलिए मेरी जान को भी जाने दो। मैं मिट्टी का तेल डाला था अपने पर, मैं आग लगाने लगा था।
हम्म।
हमारे डंगरों वाले मकान थे जो बिल्कुल साफ कर गए, जो बेड़े में चार दीवारियाँ थी उनको भी तोड़ फोड़ गए।
हम्म।
वो सौ साल पुराना इंतकाल है, 1978 1978 तक यहाँ पे चाचा जी का इंतकाल है। अगर अठहत्तर में इंतकाल है तो अठानवे में जब जेडीए डिपार्टमेंट बना तो ये लैंड जेडीए को कैसे ट्रांसफ़र हो गई?
कश्मीर अपनी पार्टी, आपके लीडर तो कहा जाता है उनके बारे में कि वो गृह मंत्री के बड़े करीबी हैं, होम मिनिस्टर के बड़े करीबी हैं, तो वो अगर होम मिनिस्टर के बड़े करीबी हैं तो ये तो कोई बड़ा मसला ना होम मिनिस्टर के लिए नहीं है।
तुरंत बाद जुल्फ़िकार साहब का भी ट्वीट आया, वहाँ से भी स्टेटमेंट।
नहीं, ट्वीट करते हैं वो, ट्वीट वो रेगुलर करते हैं और ट्वीट पे बड़ा वो मसरूफ़ रहते हैं, ट्वीट करते हैं।
हाँ, मैं मैं आपकी बात
जुल्फ़िकार साहब ने ट्वीट किया, आपको मिला? चाचा ट्वीट किया है जुल्फ़िकार साहब ने, पता चला आपको?
नहीं सर।
आपको नहीं पता चला? देखो इन्हें नहीं पता चला।
अगर इन्हें मकान पाया उस टाइम यह जेडीए के थी पाँच दस साल एक मकान की जेह्ड़ी उम्र है कम से कम बासी तरासी ते लेके इन्होंने नवां जेह्ड़ा इनका कुंबा जेह्ड़ा बधेआ उन्होंने मकान बनाया।
हम्म, बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
वे सारा डिपार्टमेंट ने पैसा खादा, इनका डायरैक्टर तक इनका सैकटरी तक पैसो जेह्ड़ो जावै, फिर जाके गुज्जर जेह्ड़ी एक सादी कौम है उन्हें आखेआ चलो यार मैनू मकान बनान देओ ते इन्ना पैसा भी देओ।
हम्म हम्म हम्म
ये पैसा भी लें शाम ले आके हम मकान भी बनाते हैं।
हम्म।
उस टाइम यह गौरमेंट के तो है।
रूपनगर में जेडीए की anti-encroachment drive हुई और उस ड्राइव के बाद आ, मैं इस वक्त शाम के वक्त यहाँ पहुँचा हूँ और इन लोगों को देख रहा हूँ कि ये लोग यहाँ पर धरने पर बैठे हुए हैं और उन्होंने ये कहा है कि जो मेरी इनसे बात हुई, उन्होंने कहा कि यहाँ बारिश हो, मौसम ख़राब हो, जो मर्ज़ी वो हो, हम तब तक यहाँ धरने पर बैठे रहेंगे जब तक सरकार हमारी बात नहीं सुनती या सरकार का कोई नुमाइंदा आकर हमसे बात नहीं करता। इन्होंने मुझे बताया कि अभी तक जम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जम्मू की तरफ से इनके पास कोई नहीं आया, डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई नहीं आया, कोई बड़ा सियासी रहनुमा, कोई बड़ा सियासी लीडर यहाँ आया हो वो भी नहीं हुआ, और ना ही एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कोई इनको ये पूछने के लिए आया कि आपके मकान तो तोड़ दिए गए हैं, आपके पास सर छुपाने के लिए अब छत नहीं है, तो अब आप कहाँ रहेंगे, ये पूछताछ करने वाला अभी तक कोई नहीं आया। और ये लोग ये भी कह रहे थे कि 9% रिजर्वेशन की बात जो राजनीतिक दल बार बार करता है और ज़ोरों शोरों के साथ करता है, उस दल का भी कोई लीडर अभी तक हमारी खैर खबर लेने के लिए नहीं आया। Jammu development authority, Jammu development authority अतिक्रमण हटाने के लिए जब भी कहीं पर बुलडोज़र चलाती है या कहीं पर जेसीबी चलाती है तो हस्ब मामूल हमें मालूम है कि वो घर गरीबों के होंगे, कमज़ोरों के होंगे, मिस्कीनों के होंगे, वो किसी भी धर्म से हों, किसी भी समुदाय से हों, कमज़ोरों के ही होंगे। कहीं अगर रेड़ा हटाना है तो वो भी गरीब का होगा, अगर कहीं खोखा तोड़ना है तो वो भी किसी गरीब का ही खोखा होगा। ये जेडीए का मामूल रहा है। और जब जेडीए ये सब कुछ करती है तो इन मामलों में जेडीए साफ़ तौर पर ये कहती है कि ये अतिक्रमण था, उर्दू में समझिए जबरी कब्ज़ा था, जबरी कब्ज़े को हटाया गया है और हटाते वक्त लोगों ने ये रेजिस्टेंस की। आज ऐसा ही एक मामला जो है वो रूपनगर में बना है और उसकी वीडियोस जो हैं वो Facebook के ऊपर वायरल हुई हैं। आज दिन में प्रोटेस्ट भी हुआ, उसमें अलग अलग राजनीतिक दल भी जो थे वो शामिल थे। सभी राजनीतिक दलों ने उस धरने में, प्रदर्शन में हिस्सा लिया। लेकिन मैंने सोचा कि दिन में सारी सियासी जमातें जो हैं वो अपने काम में मसरूफ़ हैं, शाम के वक्त जाकर मालूम किया जाए कि ये सारी सियासी जमातें मिलकर उन लोगों का जिनके सरों से छत जेडीए ने हटाई है, उनके लिए क्या कर रही हैं। तो शाम का वक्त है, यहाँ पे ये सारे ज़िम्मेदार और वो तमाम लोग बैठे हुए हैं जो लोग, जिन लोगों को इस अतिक्रमण हटाने वाली एक्सरसाइज में नुकसान हुआ है। मेरे साथ एक बुज़ुर्ग भी हैं, आपने इनकी तस्वीर देखी होगी। आ, शर्ट इनकी जो है वो शर्ट इन्होंने उतारी थी और मुझे अब लोग ये बता रहे हैं कि इन्होंने आत्मदाह कर की कोशिश की थी, यानी ख़ुद को जलाने की कोशिश की थी। हुआ क्या ऐसा, इसी को सम, समझते हैं। सबसे पहले आप बुज़ुर्गों, आपका नाम क्या है?
अब्दुल अजीज।
अजीज़ साहब, आपकी एक ना तस्वीर जो है सब जगह पूरी दुनिया में जा रही है जिसमें आपने अपनी शर्ट उतारी हुई है और पुलिस वाले आपको शर्ट पहनाने की कोशिश कर रहे हैं। मामला क्या था, क्यों आपने शर्ट उतारी और क्या हुआ था?
जनाब, वो हमारा तोड़ फोड़ कर रहे हैं, कोठी तोड़ रहे हैं, सब कुछ अंदर से जो सामान था सारा खुद ही बाहर, हमें नहीं उन्होंने बोला भाई आप खुद सामान निकालो।
हम्म।
लाख डेढ़ लाख रुपया पड़ा था बेड के नीचे, ऊपर बिस्तरा पड़ा था।
हम्म।
वो जो पैसे भी ना वो भी ले गए सारे।
हम्म। ठीक।
जो जेडी वाले अंदर से सामान खुद ही निकाल रहे थे, खुद ही।
हम्म।
हमारी दो बच्ची थी बेचारी, उनको हार्ट हो गया, घर वाली को भी हार्ट हो गया।
हम्म। हम्म।
मैं फिर देखी ना उनकी हालत,
हार्ट आपका मतलब है कि वो बेहोश हो गए?
हाँ, बेहोश हो गए वो।
अच्छा।
तो वो खुद ही सामान ला रहे थे, जो अंदर से पैसा था सभी ले गए।
लेकिन आपने शर्ट क्यों उतारी हुई थी? आपने आपने कपड़े क्यों उतारे थे?
शर्ट जी मैं उनकी हालत देखी, जिस पर घर की हालत देखी, तो मैंने बोला मैं क्या करना इधर, इसलिए मेरी जान को भी जाने दो। मैं मिट्टी का तेल डाला था अपने पर, मैं आग लगाने लगा था।
हम्म। अच्छा, आग लगाने लगे थे क्यों? इतना कोई इंसान इतना जब तंग आ जाए, परेशान हो जाए, तब जाके आग लग
बहुत माफ़ी मांगी जी मैंने उनके पास, बहुत माफ़ी मांगी सबसे, पुलिस वालों से भी रिक्वेस्ट की, उनसे भी रिक्वेस्ट की।
हम्म।
मैंने बोला मेरे कोई बनाने वाला नहीं मकान, ये मकान है रहने दो, गाय है भैंस है मर जाएगी, जाएगी मर जाएंगे छोटे छोटे इनके बच्चे।
हम्म। हम्म।
एक पंद्रह दिन के लिए मैंने बोला उनको, पंद्रह दिन के लिए रिक्वेस्ट है आपके आगे, पंद्रह दिन के बाद आगे इनको तोड़ दो।
हम्म। हम्म। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि कब से आप इस ज़मीन के ऊपर, दो चीज़ें, एक होता काबिज़ होना और एक होता है कि आपके पास इस ज़मीन के मालिकाना हकूक़ हैं और आप मालिक हैं इस ज़मीन के। तो आप पहले मुझे बताइए, आप काबिज़ हैं इस ज़मीन के ऊपर या मालिक हैं?
हम काबिज है इस ज़मीन पर। सन उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारे बाप दादे भी इसको लगाते थे। फिर सैंतालीस वाली जिस वक्त बाण पड़ गई, दो तीन साल चले गए उस्ताद मोहल्ले में, उधर से फिर इधर आ गए, फिर इसको राना बाना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म।
उस वक्त शेख दुल्ले ने भी कानून कढ़ा था कि पंज पंज घुमा एक एक कुंबे परती को लाड कराओ नवें शहर। ये हमारे बुजुर्ग थे, इनको गोल गोल जाल में भी लाड कर रहे थे, मगर नहीं गए।
हम्म। हम्म।
उस वक्त बोलते थे कि हम उधर जंगल है, हमें माल मवेशी रखा है, हम उधर जंगल के किनारे चले जाएंगे।
ठीक।
तो इसलिए हम भी इधर, हम भी बूढ़े हो गए, वो भी चले गए, हम भी चले जाना, मगर ये ज़मीन हमारा इतना भी हक नहीं था सर।
हम्म। हम्म।
हमारा इधर ये लोगों को, बाहर के लोग आ गए जिनको लाड कर रहे हैं, उनका हक ज़्यादा है जहाँ हमारा, हम कितना अरसा हो गया, 120 साल हो गया इधर हमें, हमारा हक 5 मरले के लिए भी नहीं था, 10 मरले के लिए।
हम्म। हम्म।
हमें ये भी माफ़ी मांगी उनसे, भाई हमारे मकान जो ये नहीं तोड़ो फोड़ो, हमारे मकान ऐसे रहने दो, ज़मीन सारी ले जाओ, हम कहीं मजदूरी करके तो रात को बैठेंगे आगे इधर।
हम्म। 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 तो क्या बोला उस पर उन्होंने?
कोई नहीं जी, बिल्कुल सुनाई, बिल्कुल हमारा बिल्कुल इंसाफ नहीं किया, बिल्कुल नहीं इंसाफ किया,
कुछ नहीं किया। मुझे ये बताइएगा कि कोई, जाहिर सी बात है अगर आप काबिज़ भी हैं तो कोई नोटिस जेडीए ने आपको इशू किया होगा, उससे पहले खिलाफ वर्जी अफसर आया होगा, कभी आपको कहा होगा कि भाई यहाँ से हटाइए।
कोई बिल्कुल नोटिस नहीं। अचानक आ गए जी, हमारा एक बच कच, हमारे रिश्तेदार भी आए थे मौके पर, जो इन्होंने फोर्स लगाई थी, पुलिस लगाई थी, पूरे घेरा मार दिया।
हम्म। हम्म।
हमारा इधर तक कोई किसी को नहीं, रिश्तेदार को भी नहीं पहुंचने दिया, बिल्कुल नहीं पहुंचने दिया।
किसी को नहीं पहुँचने दिया। अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि आप कह रहे हैं कि आपके किसी रिश्तेदार को भी यहाँ तक पहुँचने नहीं दिया, लेकिन मैं फिर से आपसे ये समझना चाहता हूँ कि अगर आप काबिज़ भी हैं तो कोई काग-, इसका कोई कागज़ तो ज़मीन का आपके पास होगा, या कोई कागज़ आपके पास इस ज़मीन का नहीं?
हाँ, आगे हमारे जो स्टे चल रहे हैं अभी छोटी कोर्ट में हमारे 2 स्टे चल रहे हैं इसके।
ठीक,
हाई कोर्ट का स्टे चलो वो रोशनी के तहत हमारा डिसमिस हुआ, बोले रोशनी ख़त्म हो गई आपकी, तो स्टे तो हमारे चल रहे थे, हमारे स्टे माने नहीं इन्होंने।
ठीक, ठीक। हम्म। अच्छा।
हमारा एक लड़का गया इधर से, भतीजा, एक भाई गया बड़ा हमारा, वो थाने में गए उसी को स्टे को देने, भाई आपने इधर क्या पता आ जाए इधर, तो उनको उधर थाने में स्टे ये दे आएंगे, बूढ़े आएंगे इधर आने देंगे, आएगी पार्टी, उनको जाते उधर ही अरेस्ट कर लिया,
हम्म। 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 अच्छा, उनको अरेस्ट कर लिया,
वो दोनों अरेस्ट कर लिए उधर ही।
अभी तक गिरफ्तार हैं वो?
ना ना, फिर बाद में जिस वक्त तोड़ फोड़ के चले गए फिर उनको छोड़ दिया उन्होंने।
हाँ। अच्छा, तो मुझे बताएं कि क-, कुल कितने कुंबे हैं जिनके घर टूटे हैं?
हाँ जी, इधर तो हमारे 18 कुंबे थे, 18 कुंबे थे,
हम्म। 18 कुंबों में से कितने कुंबों के घर तोड़े हैं?
एक भी बिल्कुल मौजूद नहीं रहा, एक घर भी हमारा इधर मौजूद नहीं, सब खुद दे सकते हो जाके, बिल्कुल ज़मीन के साथ गिरा दी।
अच्छा, अच्छा। हम्म। अच्छा।
किसी किसी का रह गया एक एक कमरा, किसी का एक बरामदा रह गया।
हम्म।
हमारे डंगरों वाले मकान थे जो, बिल्कुल साफ कर गए।
हम्म।
जो बेड़े में चार दीवारियाँ थी उनको भी तोड़ फोड़ गए।
हम्म।
डंगरों की खुरली थी बनी हुई अंदर बाहर, वो भी तोड़ गए।
लेकिन बुजुर्गों, मुझे एक चीज़ बताना कि आपको कभी इस चीज़ का ख्याल नहीं आता कि वक्त बदल रहा है, हालात बदल रहे हैं, बदलते हालात में कम से कम हम कागज़ों की पड़ताल करें, कागज़ बनाने की कोशिश करें, कोई कोर्ट के पास जाएं, कोई रेवेन्यू के पास जाएं, कुछ करें जिससे कम से कम इस तरह के हालात ना बने।
वो बड़ा कुछ ये हमें रेमनू वाले ने भी हमारे पास लिखा हुआ था, उनको रेमनू के तहसीलदार ने भी लिखा था, कुछ उनके पटवारियों ने भी लिखा था, सबको।
हम्म।
इन्होंने बिल्कुल हमारी कोई सुनाई नहीं की, बिल्कुल नहीं।
कोई सुनवाई नहीं की। अच्छा चाचा, मुझे एक चीज़ और बताना, आप जिस बिरादरी से आते हैं, गुज्जर बकरवाल बिरादरी से आप ताल्लुक़ रखते हैं, आपके अगर मैं कुल मिला के गिनूँ तो ज़्यादा नहीं होंगे, सोलह सतारह बड़े लीडर आपके बड़े ताकतवर लीडर हैं।
हाँ हाँ, बड़े बड़े
उनमें कुछ लीडर हैं जो अपने अपने वक्तों में और अपने अपने दौर में जो भी उस वक्त चीफ मिनिस्टर होता था उसके बड़े करीबी होते थे। वो लीडर आपके यहाँ दरवाजे पर आए, दस्तक दी, कोई फ़ोन लगाया आपके लिए, किसी डिवकॉम को, डीसी को, किसी को पूछा गाछा कि भाई क्या कर रहे हो आप, कैसे कर रहे हो, और अगर आपने करना ही है, कोई ऐसी कार्रवाई करनी भी है तो कम से कम इनके लिए पहले कोई इनके बसेरा बसेरा करने का या किसी और जगह जाने का कोई बंदोबस्त करिए।
हमारे जो बड़े थे ना सर, उनको आने नहीं दिया कल, मगर आज तो आए थे बहुत, आज बहुत बंदे आए थे हमारे।
हम्म। हम्म।
कल हमारे जो रिश्तेदार, जो बड़े बड़े बेचारे लीडर थे हमारे पड़ोस में, आस पास में पूरी फोर्स लगी थी।
हम्म।
मार हम ऐसे घेरा बजा था हमें इधर जैसे जे मिलीटेंट है,
हम्म। हम्म।
हमें ऐसा घेरा बजा था जे इधर मिलीटेंट ही रहते हैं।
यानी आप कह रहे हैं कि आपके, वैसे आपके लीडरों को आने की ज़रूरत तो नहीं, उनका फ़ोन भी बड़ा भारी होता है, किसी को कर दें तो लोग दूर दूर तक उनकी सुनवाई होती है।
फ़ोन शोन हमारे उन्होंने खोस लिए।
नहीं, मैं आपके लीडरों के फ़ोनों की बात कर रहा हूँ।
हाँ हाँ, उनके पास तो है थे फ़ोन, मगर हमारे फ़ोन उन्होंने चलने नहीं दिए।
हम्म। हम्म।
ये अगर किसी को फ़ोन करते थे उसी का खोस लेते थे।
अच्छा, तो अब आप लोग जो हैं पूरा मैं देख रहा हूँ कि सारे लोग जो हैं आप इस वक्त अब बाहर बैठे हुए हैं, रात कैसे कटेगी, रात कैसे गुजरेगी और ये मामला कहाँ जाकर ख़त्म होगा, क्योंकि ऐसे तो बात बनेगी नहीं, वो तो तोड़ के चले गए, जेडीए तो कह रही है कि हम बनाने नहीं देंगे, तो आपको क्या लगता है रास्ता कैसे निकलेगा?
हाँ जी। और रास्ते क्या निकला जनाब, हमारी सुनाई कोई नहीं है ना, हमारी कोई सुनाई नहीं।
हम्म। कोर्ट में तो कोर्ट तो सुनेगी आपकी।
कोर्ट ने भी वो उधर से बोलते फैसला दे दिया, कौन सा कोर्ट में भी साठ साल हो गया केस चलते।
हम्म। साठ साल कोर्ट में हो गए, तो वो कोर्ट का स्टे भी नहीं मानते, ये
हाँ, साठ साल हो गए कोर्ट में केस, उन्होंने कोई श्रेय नहीं माना जी।
कोई नहीं माना। तो हुकूमत जो है वो कह रही है कि आपको अब नौ परसेंट जो है सियासी रिजर्वेशन मिलने वाली है, उससे कहते हैं आपको बड़ा फ़ायदा होने वाला है, और अलग अलग जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं सभी ये कह रही हैं, कह रही हैं गुजर बकरवालों को बड़ा फ़ायदा होने वाला है, अब उनको नौ परसेंट रिजर्वेशन मिलने वाली है।
देखो जनाब, देखो हमें मिल गया ना फ़ायदा कल का, थोड़ा मिला, इससे ज़्यादा और कितना मिलना हमें, बहुत फ़ायदा मिल गया हमें कल का।
हम्म,
हाँ, हमें बहुत फ़ायदा, हमें माल मवेशी रखा है, इस माल में है कुछ नहीं।
हम्म,
हमारी हालत देख लो, मैं आज दो दिन हो गया सोए हुए, पूरी रात को भी ऐसे खड़ा रहा माल के पास।
हम्म। हम्म।
हमारे उधर बाहर से जो डंगरों के किले थे वो भी जेसीबी से वो उखाड़ दिए किले भी।
हम्म।
उन्होंने कल हमारे माल खोल के खदार दिया उधर से। तीन गाय अभी भी हमारी कल की नहीं आई, तीन गाय कल की नहीं आई।
हम्म।
एक गाय मैंने लाई थी जाके मेन स्टाफ से सुबह, अरे वे तीन गाय अजे तक मुझे पता ही नहीं, होश ही नहीं घर वालों को।
अच्छा। हम्म।
इतनी बड़ी हालत हुई है घरों की।
चाहते क्या है हुकूमत, क्या करनी चाहिए, क्या रास्ता निकालनी चाहिए?
हमें क्या निकालना जी, मेरी को याददाश्त भी कम हो गई इस वक्त।
हम्म।
मैं अपना इतना इतना नुकसान देख के, इतनी इतनी परेशानियां देख देख के मैं क्या करूं।
हम्म।
हमारा हक वो ऊपर वाला करेगा इंसाफ हमारे साथ।
इससे पहले भी इस तरह की कोई कभी जेडीए ने किया या पहली बार ये किया?
पहली बार ये किया।
इतने सालों में कभी जेडीए नहीं आया।
पहली बार। आगे पहले भी आती थी जेडीए, मगर हमारे तोड़ फोड़ नहीं की किसी ने, मकान नहीं थे तोड़े।
हम्म। ठीक।
और जो पेड़ शेड़ दरख्त शरख्त पिछले साल तीन साल पहले बिल्कुल सफा कर गए थे।
लेकिन बीजेपी के छोटे बड़े सभी लीडर ये कहते हैं कहते हैं कि गुज्जर बकरवाल जो लोग हैं उनको उनके उनका ज़बरदस्त सियासी इस्तेहसाल जो है वो Jammu Kashmir में हुआ है। अब हम नौ परसेंट रिजर्वेशन देकर उस इस्तेहसाल को ख़त्म करेंगे। और गुजरों के लिए उन्होंने ये भी कहा कि हम मकान बनाएंगे, हम कोई पता नहीं कोई फ्लैट भी मैंने सुना था कहीं पे कह रहे थे बीजेपी के लीडर की वो भी बनाएंगे। तो क्या कहेंगे उस पर?
और क्या बोला नहीं, हमें मिल गई फ्लैटें कल की, बड़ी बड़ी फ्लैट मिली है हमें। अभी क्या करें, हमें कोई समझ नहीं पा रहे हैं हमें क्या बन गया हमारे साथ क्या नहीं। हमारा हक नहीं था इधर। जो जो बाहर के लोग आ गए इनके जिनको लाड करते थे, मगर हम भी आस्ते आस्ते किस्तों पर इनके इसके पैसे दे देते थे उनको।
यानी आप ये भी कहते हैं कि आप पैसे देने के लिए तैयार हैं, आप कम से कम हमारे लिए कोई रास्ता तो निकालिए।
हाँ, कोई तो कोई रास्ता तो निकलता ना, तो हम उनको पैसे भी दे दें, हम हम कहाँ जाएंगे, हमें कोई कोई पैसा भी नहीं चलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम ये बोलते थे कि हम थोड़ा बहुत पैसा दे दीजिए, हम इधर ही रहिए।
हम्म। आज अफसोस होता है कि जब आपके बुज़ुर्ग आपको कह रहे थे कि उस तरफ चलते हैं, किसी गोल गुजराल वाली साइड जाते हैं, वहाँ पे मकान बनाते हैं, जब सरकार दे रही थी और आप गए नहीं।
होता है बहुत जनाब, उस वक्त वो मालकी बन जानी थी, वो मालकी बन जानी थी। हमें जिसको देखते देखते अस्सी नब्बे साल हो गया इधर, हमारा कोई भी फेवर नहीं किया किसी ने। कोई कोई तहसीलदार, कोई पटवारी, कोई कैसे कोई कैसे, कोई किसी ने फेवर नहीं की।
मेरे साथ हैं तुफैल चौधरी, ये एक गुज्जर बकरवाल एक्टिविस्ट हैं, ये भी यहाँ पे मौजूद थे। तुफैल, मुझे सबसे पहले ये बताना कि बार बार एक ही समुदाय, गुज्जर बकरवाल समुदाय के लोग ही क्यों, इन्हीं को, इन्हीं को लेकर क्यों बार बार ये कहा जाता है कि आप जबरी कब्जे करते हैं, और जबरी कब्जे कब्जे करने के बाद जब अतिक्रमण का इसी तरीके से किसी जगह हटाने जेडीए आता है तो फिर आप लोग जो एक्टिविस्ट लोग हैं फ़ौरन सड़क पे आ जाते हैं और हंगामा करना शुरू करते हैं और सियासी जमातें भी आपका इसमें साथ देती हैं।
जी, सबसे पहले जो आपने कही कि ट्राइबल लोग, लेकिन बात इधर ट्राइबल लोगों की नहीं है, ये बात इंसानियत की है।
हम्म।
इंसानियत की ये बात है कि आज इन लोगों को बेघर कर दिया है इस कोरोना की महामारी में, इस ठंड के माहौल में।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनके माल मवेशी भी है, माल मवेशी वाली चीज़ें भी उन्होंने तोड़ दी एकदम, जो कच्चे डारे उनके बने थे वो भी तोड़ दिए।
हम्म।
हालांकि फॉरेस्ट ड्वेलर्स एक्ट ये कहता है कि अगर कच्चा कोठा कहीं गुज्जर का है तो वो रह सकता है वहाँ, उन्होंने बिना परमिशन के इनको बेघर कर दिया है।
हम्म।
ये ट्राइबल की बात बाद में आती है, एक्टिविस्ट की बात बाद में आती है, ये इंसानियत की बात है। आज भी हमने जो प्रोटेस्ट किया उसमें सिर्फ गुज्जर समुदाय के लोग शामिल नहीं हुए, उसमें विभिन्न रिलीजन्स के, कल्चर के सारे लोग शामिल हुए और सबने एक आवाज़ में, बुलंद आवाज़ में कहा कि गरीबों के खिलाफ कहीं भी अन्याय होगा तो हम एक हो जाएंगे।
हम्म। पर, पर जहाँ तक मुझे 16 साल हो गए सहाफ़त करते हुए, और इन 16 सालों में मुझे, मैंने इस anti-encroachment drive में दुनिया भर की देखी होंगी, और आपके जो सियासी लीडर हैं उन सियासी लीडरों का यही तमाशा मैंने हर इविक्शन ड्राइव के बाद देखा है कि ड्राइव होती है, आपके लीडर एक्टिवेट होते हैं, थोड़ा शोर वोर मचाते हैं, उसके बाद जिसका घर गया उसका घर गया, जो जिधर है वो उधर ही है, वो अपने काम में दोबारा लग जाते हैं। आपको नहीं लगता कि इस तरह का तमाशा करने से बेहतर है कि आप अगर कौम की मदद नहीं कर सकते हैं तो तमाशा तो कम से कम ना करें?
जी, सियासी लीडर्स वो वोट के बेसिस पे बन के आए होते हैं, उनके जो इख्तियार होता है वो अपनी विल्स पे काम करते हैं, वो किसी के कहने पे नहीं, वो अपना नफ़ा नुकसान देखते हैं। तो उसके, उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता कि वो क्यों नहीं आए, क्यों नहीं आए, क्यों आए।
हम्म, हम्म,
बात यह है कि आज इन जुल्म, गरीबों पे जो जुल्म हुआ है उसके ख़िलाफ़ हम सब लोग एक आवाज़ में बुलंद हो जाएंगे। जब इकट्ठा हो जाएंगे हम उनको विवश कर देंगे सभी लीडरों को कि वो वहाँ आके हमारे साथ यहाँ धरती पे बैठेंगे।
हम्म। मुझे बेटा ये बताना, नगरोटा में इविक्शन ड्राइव हुई, वहाँ पर भी आप लोगों ने थोड़ा बहुत शोर किया, कुछ एक आपके एक्टिविस्ट गए, फ़ोटो भी बड़े अच्छे खिंचाए उन लोगों ने वहाँ पर। फिर इसी तरीके से सिदरा में हुआ, फिर फ़ोटो खिंचाए गए। इसी तरीके से फिर, अ, और कई इलाकों, कठुआ में कुछ इविक्शन ड्राइव्स हुई, वहाँ पर भी बड़े फ़ोटो खींचे, बड़ी वीडियोस बनी, वीडियो वायरल हो गई सबकी, बहुत मज़ा आ गया सबको कि मेरी वीडियो वायरल हो गई। लेकिन मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे कि इन बेचारे गरीबों का जिनका मकान गया, जिनका, जिनका माल गया, जिनको इस वक्त रहने के लिए छत नहीं है, मैं आपसे यही पूछ रहा हूँ कि ये तमाशा करने से बेहतर कोई अमली चीज़ की जाए, कोई पक्की चीज़ की जाए जिससे कम से कम इन लोगों को फ़ायदा हो। क्या पक्की चीज़ आप कर रहे हैं या कोई की है आपने?
जी, पह, पहले तो ये इन गुज्जर ट्राइब्स को सोशली स्टार्टिंग से ही ये बैकवर्ड रहे उसके चलते हुए इनमें एजुकेशनल भी ये पीछे रहे, एजुकेशन के मामले में भी।
हम्म।
तो जब स-, जब दो इंसान साथ रहेंगे, एक इंसान पढ़ जाएगा, एक अनपढ़ रहेगा, तो पढ़ा हुआ अनपढ़ इंसान को दबाने की हमेशा कोशिश करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारा अब ये है कि जो जितने लोग हम एक प्लेटफॉर्म पे जो कर सकते हैं अपनी तरफ से, जो मोहल्ले वाले कर सकते हैं या दूसरी बिरादरी के लोग कर सकते हैं, हम सब लोग एक, एक जगह इकट्ठे तो हों।
हम्म।
आज इस बात पे एक जगह इकट्ठे हों, पुरानी बातें भी करेंगे, लेकिन पहले इस बात को लेकर हम साथ, साथ में एक साथ एक बात पे एक बात पे इकट्ठे तो हो जाएं।
हम्म। रकीक, मुझे ये बताना कि आपको मैंने देखा आज आप प्रोटेस्ट कर रहे थे, जब भी इस तरह की इविक्शन ड्राइव्स होती हैं, जब भी इस तरीके से कहीं जेसीबी चलती है, कहीं फावड़ा चलता है, तो आप लीडर सारे एक्टिवेट हो जाते हो, फ़ौरन आप आ जाते हो दादरसी करने के लिए, इनकी परेशानियां दूर करने के लिए। लेकिन चार दिन जब तक कैमरा आ-, आता रहता है तब तक आप भी आते रहते हैं, पाँचवें दिन के बाद इनकी ज़िंदगी फिर से ये अपने हाल पर और दोबारा से कहीं पर दोबारा अपनी ज़िंदगी शुरू करना शुरू। क्या आपको नहीं लगता कुछ अमली तौर पर करने की ज़रूरत है? आप ये फ़ोटो सेशन करना जो है वो उसको कम कर देना चाहिए?
<clears throat> देखिए, मैं जुनैद भाई आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि जब भी कहीं पे एविक्शन ड्राइव चलती है तो 90% लोग ऐसे आते हैं जो एक फ़ोटो खिंचाते हैं और फ़ोटो खिंचाने के बाद वो सोशल मीडिया पे जाकर डाल देते हैं, उसके बाद कभी भी कोई उनका हाल पूछने नहीं आता। कल का ये जो मामला यहाँ पे हुआ है, आप जानते हैं कि जब जेडीए डिपार्टमेंट Jammu Kashmir में बना ही नहीं था तब के ये लोग यहाँ पे रह रहे थे। जैसे चाचा जी ने बताया, जो हमने इनके डॉक्यूमेंट देखे, जो इनका इंतकाल देखा, जो दूसरी चीज़ें देखी, वो 100 साल पुराना इंतकाल है। 1978, 1978 तक यहाँ पे चाचा जी का इंतकाल है। अगर 78 में इंतकाल है तो 98 में जब जेडीए डिपार्टमेंट बना तो ये लैंड जेडीए को कैसे ट्रांसफ़र हो गई? तब कौन लोग इस चीज़ के जिम्मेवार थे और तब इन लोगों से क्यों नहीं बात की गई? अगर हमें फोटो सेशन जी
रकीक, यही, यहीं पर आपको रोककर आपसे पूछना चाहूँ, आपने अट्ठानवे की बात की है, अगर मुझे ठीक तरीके से मेरी याददाश्त बिल्कुल ठीक है, मियाँ अल्ताफ़ उस वक्त जो है डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की हुकूमत में एक ताकतवर लीडर थे।
जी।
मियाँ अल्ताफ़ के अलावा हाजी बुलंद खान थे, हाजी बुलंद खान के अलावा कई नाम मुझे, मुझे बताइए अट्ठानवे में तो बीजेपी की हुकूमत नहीं थी, तब तो ये परेशानी नहीं थी, ये मसला तभी क्यों नहीं निपटाया गया, इस मसले को आज तक क्यों रखा गया पेंडिंग?
देखिए, उस समय जो भी सरकार थी वो तो जिम्मेवार थी। अल्टीमेटली 96 से 2002 तक नेशनल कॉन्फ्रेंस की गवर्नमेंट थी, वो लोग जिम्मेवार रहे। मैं साफ शब्दों में कहता हूँ, इसमें कोई बुराई वाली बात है नहीं है। वहाँ गुज्जर लीडर उस समय कितने ताकतवर थे या नहीं थे वो बाद की बात है, हालांकि मैं खुद गुज्जर नहीं हूँ, ये बात आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हो। लेकिन बात जब यहाँ इस मामले की आती है तो इस मामले को जब हमने रीड किया, इसको देखा, तो इसमें इनकी बेबसी, लाचारी और इनको कुचलने का काम किया गया। इस सारी ज़मीन पे जेडीए की नज़र के अलावा एडमिनिस्ट्रेशन में बैठे कुछ बड़े लोग, मैं साफ शब्दों में कहता हूँ, उनमें एलजी के कुछ एडवाइज़र्स इन्वॉल्व हैं, एलजी के कुछ और लोग इन्वॉल्व हैं, जो इस ज़- ज़मीन पे आंखें मोटी मोटी करके बैठे हैं कि ये ज़मीन इन लोगों को यहाँ से भगाया जाए और वो इस ज़मीन को अ, इस ज़मीन पे कब्ज़ा कर सके, इस ज़मीन पे अपने बड़ा महल खड़ा कर सके। ये साथ में आप जो ये देखते हैं, ये सामने किसी एक नेता का बड़ा महल बना है, मैं बिल्कुल साफ शब्दों में आपको कह रहा हूँ। लेकिन हमारा जो यहाँ का मोहल्ले का कोर ग्रुप है या यहाँ के जो लोग हैं, हमने यहाँ पे डिसाइड किया कि जब तक हमारी इस डिमांड को पूरा नहीं किया जाता, हमने इसमें तीन चीज़ें रखी हैं। एक, सरकार से हमने कहा है कि इनको 10-10 लाख रुपए कंपनसेशन के तौर पे दिया जाए और जो इनके घर जेडीए डिपार्टमेंट में तोड़े हैं वो इसी जगह पे इनको वापस घर बना के दे। ठीक, अगर आपको ये ज़मीन बहुत पसंद है, आप नहीं चाहते कि ये मेरे इस चाचे के पास रहे जो गरीब आदमी है, तो आप हमें शहर के बीचों बीच ज़मीन दे दो, इस चाचे को इतनी ज़मीन दे दो, इसको घर बना के दे दो, तो हम चले जाएंगे भाई। हम नहीं कहते कि हमें इसी ज़मीन को दे दो, लेकिन अगर इस चाचे को आप सिटी, हार्ट ऑफ सिटी में दे सकते तो दो ना, क्यों नहीं देते? आपको यहाँ एक आ, किसी बड़े एडवाइज़र का घर बनवाना है, किसी एक्स कैबिनेट मंत्री का घर बनवाना है।
लेकिन रकीक मुझे ये बताना, आप जिस पार्टी से आते हैं, Jammu Kashmir अपनी पार्टी, आपके लीडर तो कहा जाता है उनके बारे में कि वो गृह मंत्री के बड़े करीबी हैं, होम मिनिस्टर के बड़े करीबी हैं, तो वो अगर होम मिनिस्टर के बड़े करीबी हैं तो ये तो कोई बड़ा मसला ना होम मिनिस्टर के लिए नहीं है।
देखिए, मेरी आज सुबह ही पार्टी प्रेसिडेंट सैयद अल्ताफ़ बुखारी जी से बात हुई, उसके तुरंत बाद जुल्फ़िकार साहब का भी ट्वीट आया, वहाँ से भी स्टेटमेंट।
नहीं, ट्वीट करते हैं वो, ट्वीट वो रेगुलर करते हैं और ट्वीट पे बड़ा वो मसरूफ़ रहते हैं, ट्वीट करते हैं।
हाँ, मैं मैं आपकी बात कर
जुल्फ़िकार साहब ने ट्वीट किया, आपको मिला? चाचा ट्वीट किया है जुल्फ़िकार साहब ने, पता चला आपको?
नहीं सर।
आपको नहीं पता चला? देखो इन्हें नहीं पता चला।
और उसके बाद ये जब सारी बात हुई, उसके बाद पार्टी प्रेसिडेंट से बात हुई, उन्होंने कहा कि वो चौदह तारीख के बाद।
जुल्फ़िकार साहब यहाँ क्यों नहीं आए?
जुल्फ़िकार साहब कोविड पॉजिटिव हैं, आपको ये पता होना चाहिए, वो कोविड पॉजिटिव हैं, उनसे बात हुई। हालांकि हम लोग यहाँ बैठे हैं, शबीर कोहली जी हैं, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, हम आज इस रात में भी इनके साथ, जहाँ पे ये रात गुजार रहे हैं वहाँ हम इनके साथ रात गुजार रहे हैं। हम पार्टी प्रेसिडेंट सैयद अल्ताफ़ बुखारी जी की तरफ से मुझे उन्होंने कहा कि आप वहाँ रहिए, उनसे बातचीत करिए, उनके हक़ की लड़ाई लड़िए और जहाँ पे हमें होम मिनिस्टर के साथ बात करने की ज़रूरत होगी, उन्होंने कहा कि मैं चौदह तारीख के बाद दिल्ली जा रहा हूँ। उन्होंने कोशिश भी की है।
क्योंकि रकीक, क्योंकि रकीक ये जो बात कर रहे हैं ना, ये ये कह रहे हैं कि जनाब आप बात करिए, पैसे ले लीजिए हमसे, लेकिन ये ज़मीन हमको पाँच मरले। अब ये देखिए इतनी बड़ी बात है कि ये कह रहे हैं कि इतना बड़ा प्लॉट अगर मेरे पास कब्ज़े में था, पाँच मरले दे दीजिए इसमें से मुझे, मैं यहीं रहना चाहता हूँ। अब इससे ज़्यादा और क्या है?
मैं एक बात आपको साफ शब्दों में कहूँ, इस एलजी एडमिनिस्ट्रेशन में हमारे ही पार्टी प्रेसिडेंट ने बहुत बार एडमिनिस्ट्रेशन पे इल्ज़ाम लगाए कि ये आम लोगों की नहीं सुनते हैं।
हम्म,
अगर चाचा जी जेडीए को पैसे देने के लिए तैयार है तो सुनने वाला कौन है? जेडीए कमिश्नर क्या ये बात सुनने को तैयार था? अगर इन्होंने स्टे आर्डर को पुलिस स्टेशन देने के लिए ये जाते हैं तो इनके बच्चों को गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो आप समझ सकते हैं कि कौन-कौन कसूरवार है। हम तो सीधा साफ शब्दों में कहते हैं कि इनको कंपनसेशन के तौर पे 10 लाख रुपए दिए जाएं। अगर आपको इनकी ये ज़मीन आपको पसंद आ गई है तो आप हार्ट ऑफ सिटी में दो ना, रघुनाथ में दो, आपके पास औकाफ की लैंड है, वहाँ दे दो ना इनको, क्यों नहीं देते हो आप?
कोहली कोहली साहब मेरे साथ, कोहली साहब आप लंबे वक्त से मैंने देखा है कि गुजरों के साथ भी जुड़े हुए हैं और ज़मीनों के साथ भी जुड़े हुए हैं। मुझे ये बताइए, ये ट्वीट हुआ है, इन्हें खबर है कि ट्वीट हुआ? आप इस तरफ अगर आ जाएं ज़रा थोड़ा सा, ये क्या रास्ता निकलना चाहिए?
देखें जुनैद भाई, <clears throat> Jammu Kashmir की हालात की अगर बात की जाए तो हम खास कर जेह्ड़ा गुज्जर लोग हाँ, Jammu Kashmir का बशिंदा, मैं थारा नाल एक गल ज़रूर, ये बाकी हमारा मौजूद साथी बेचारा गरीब गुरबा हमारा अपना गुज्जर जेह्ड़ा बैठा हुआ है, इनके सामने मैं एक गल ज़रूर तुमको कहूँगा कि Jammu Kashmir के अंदर किसी भी चीज़ की हिफाजत, चाचा ने क्यों कि संताली ते ले के हमनो ज़मीन दें था नवां शहर गोल गुजराल, क्योंकि हमारी जेह्ड़ी ज़मीन है वे उस टाइम मुहाजिर कर दी गई संताली ते पहले, उसते बाद चाहे वह पैंठ तक चाहे वह पचहत्तर तक, जिस टाइम भी हमारी ज़मीन जेह्ड़ी है मुहाजिर कर दी गई, कुछ इन्हां का भरा कुछ रिश्तेदार हमारा जेह्ड़ा है इस संताली दे बाद जेह्ड़ा पार चला गया, पाकिस्तान चला गया। हमने उस टाइम भी पार जानो जेह्ड़ो है वो हमना बर्दाश्त नहीं होयो, हम नहीं गया। बाकी रही हमारी कौम जेह्ड़ी है वह पिच्छे ते रही, अपना माल मवेशी अपना गुजर बसर इन्हें ज़मीना पर बैस के काश्तकारी करता रहा, अपनी गुजर बसर अपनी रोटी उन्हें कमाई। रही गल तो हम कहें जितनी सरकार आई है ते सरकार नाल हमारी के दुश्मनी है, सरकार आन नाल भी मारो कोई फ़ायदो नहीं होयो, जान नाल भी कोई फ़ायदो नहीं होयो। हम जेह्ड़ा गुजरे Jammu Kashmir का बशिंदा इत रेहा, हमारी ज़मीन जेह्ड़ी है मुहाजिर कर दी गई, कुछ औकाफ मां सुट दी गई, कुछ कस्टोडियन मां पा छड़ी गई। बाद में एह् गल Jammu Kashmir का हमारा गुजर एह् गल कहें जेह्ड़ा बाकी पार पाकिस्तान टुर गया उनकी मुहाजरत ख़त्म हो गई, बशर्ते हम जेह्ड़ा चार भरा था वे जम्मू में ही रहा, बाकी टुर गया उनका नां पर सारी ज़मीन काट छोड़ी। बाकी चाचा की गल है कि हमना या परेशानी थी कि हम माल मवेशी नाल जम्मू में रहने वाला गुजर जेह्ड़ा था वे सारा जंगलां आह्ली साइड हमने रुख कियो जी, दूजी साइड जाऊंगा प्लेन इलाका में जाऊंगा हमनो माल मवेशी जेह्ड़ी है वो के हम अपना गुजर बसर करांगा।
गौरमेंट की तरफों भी उस टाइम तक ले गए जेड़ो तम कहें जी राजा को कोई एक्ट थो उसने हमना ज़मीन दी, यो कियो वो कियो, उस ते हम ज़्यादा ना जाता हुआ। यह गल मैं तमनो ज़रूर दसूँ कि उस टाइम हमने जंगलों को ही रुख कियो और इन ज़मीनों को जेड़ो है अपना गुजर बसर कियो।
हम्म। ठीक।
उसके बावजूद अगर चाचा ने कि एक सौ बीस साल इनकी उम्र होगी इनका पिछला बुजुर्गों की, आज इस ज़मीन में बैठा हुआ है तो Jammu Kashmir की सरकार इस जेड़ा बशिंदा इत रहने वाला गुज्जर है, क्या उन्हें इस ज़मीन पर रहने को हक नहीं है?
हम्म। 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 लेकिन आपकी बात सही है, लेकिन मुझे कोहली साहब ये भी बताएं, ये भी आपसे समझना चाहूँगा, 2014 के बाद बीजेपी की सरकार मरकज़ में आई है और उसके बाद Jammu Kashmir में बीजेपी की सरकार थोड़ी देर के लिए बनी। एलजी Jammu Kashmir में 5 अगस्त 2019 के बाद आया। 2014 तक जितनी सरकारें यहाँ बन रही थी, जितने चीफ मिनिस्टर यहाँ बने, कोई बाहर का तो बना नहीं, सब। और गुज्जर बकरवाल जितने भी यहाँ पे लोग हैं, मुझे अच्छे से इन, इन, इन गुज्जर बकरवाल कबीले के बारे में ये पता है कि ये कबीला एक पार्टी का उम्रों से सदियों से वोटर रहा है, रहा है ना, एक एक पार्टी का वोटर रहा है, उस पार्टी को वोट देता रहा है। उस पार्टी को क्यों नहीं ख्याल पड़ा कि ये मसले सारे पहले निपटा दिए जाएं?
देखो जुनैद भाई, तमनों मैं पहले यह गल कही है कि जितनी भी पार्टियां आई हैं, चाहे वह पीडीपी रही है, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस रही है, चाहे बीच में बीजेपी भी आई, 98 98 में बीजेपी भी आई, सारी पार्टियां आई।
हम्म। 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 हम्म।
जनाब गुजरां को बखूबी गलत इस्तेमाल ही कियो, किसी ना उन्होंने सिर्फ वोट लेने की तक, उन्होंने को कोई गुजर बसर, किसी की हालात, किसी को गरीब बच्चों, किसी को माल मवेशी, आज फॉरेस्ट राइट दे छुड़ियो, किसी ना उस चीज़ को कोई फ़ायदो नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
ग्राउंड पर तुम देखो जाके उसको कोई फ़ायदो नहीं। तुम कहें जी पिछली हुकूमत आई, पिछली हुकूमत अगर आई, अज जेड़ी आई या नब्बे में आई या अस्सी में आई, उसके बाद आई, इन गुजरां तो किसी ने पुछ के ये क्यों जी तुम कोई दो पैसा इसका जमा कराओ तो तुम या पक्की करा।
हम्म।
अगर इन्हें का अफसर Jammu Kashmir का अंदर रहने वाला जितना गुजर है, किसी एक एक बच्चा ना तुम पूछो कि जेड़ा इतका रहने वाला लोग है उन्होंने यह चीज़ कही कि तुमने पैसा जमा कराओ या यह चीज़ तुमने पक्की करा।
हम्म। हम्म।
अगर इन्हें मकान पाया उस टाइम यह जेड़ी कि थी पाँच दस साल एक मकान की जेड़ी उम्र है कम से कम बासी तिरासी ते लेके इन्होंने नवां जेड़ा इनका कुंबा जेड़ा बधेआ उन्होंने मकान बनाया, वे सारा डिपार्टमेंट ने पैसा खादा, इनका डायरैक्टर तक इनका सैकटरी तक पैसों जेड़ो जावे, फिर जाके गुजर जेड़ी एक सादी कौम है उन्हें आख्यो चलो यार मैनू मकान बना दियो ते इन्ना पैसा भी दियो, ये पैसा भी लें शाम ले आके हम मकान भी बना हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
उस टाइम यह गौरमेंट के तो है अज हमनो या पूरी रात इन्हें बैठना है तो कल पूरी रात गई, माल मवेशी गयो, बच्चा को नुकसान, पढ़ाई को नुकसान, पढ़ाई तो पहले ही नहीं थी बेचारी गुजरां कोले, अगर आई है किते दो लफ्ज़ पढ़ने को टाइम मिले हो फिर भी यह बेदारी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
चाचा ने क्यों जी कल रात इस एडमिनिस्ट्रेशन और इस सरकार नु हमनो मिलिटेंट लेखो या नज़र मार के हमनो इस पूरा इस घरां विचों ते हमनो परेशानी ये की गई बाहर इनो। अगर इसते पहला ये कि था अगर इन्होंने यह गल की।
बात बिल्कुल सही है। अब आखिर में मैं, वक्त बहुत थोड़ा सा मेरे पास, सिर्फ आपसे आखिर में ये जानना चाहूँगा, जैसे मैं बार बार ये पूछ रहा हूँ कि ठीक है, 2019 में आकर, 2021 में आकर, 2022 में आकर चाचा के मकान पर जेसीबी चलाने के लिए जेडीए आई, लेकिन ये जेडीए 2014 से पहले भी तो थी। तो क्या ये बात मानते हैं कि जितनी हुकूमतें इससे पहले रही हैं, जितनी पार्टियों की हुकूमतें रही हैं, वो गुजरों के साथ पुरखलूस नहीं रही हैं?
जी, अगर देखिए पुरखलूस रही होती, आपकी बात बिल्कुल जायज़ है, अगर सा, उनका साथ दिया होता तो आज हम नोमैडिक नहीं होते, आज भी हम भेड़ बकरी चरा रहे नहीं होते। हमें एक प्रॉपर तरीके हमें साइडलाइन किया गया, एजुकेशनली बैकवर्ड रखा गया, सोशली बैकवर्ड रखा गया। जितनी भी पार्टियां आई सबने अपना वोट बैंक बनाया हमें। अब अगर हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से कोई भी बात करेंगे तो कई चीज़ें निकल के आती हैं, या लीगल चीज़ अगर हम बात करेंगे तो कई चीज़ें निकल के आती हैं। जो इस वक्त मौजूदा हालात में जो इस वक्त जो बात है वो ये है कि इनको इंसाफ मिलना चाहिए और आगे वाले टाइम पे कोई भी ऐसा गरीब, कोई भी ऐसी जो लाचार लोग हैं उनको ऐसे तंग नहीं किया जाए। और सारे एक मत में अगर बात करें तो आज हम ये बात मनवा सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुन लिया, रूपनगर में ये जेडीए की anti-encroachment drive हुई। इस anti-encroachment drive में जो जेडीए ने 18 से 20 के करीब, चूँकि चाचा 18 से 20 के करीब करीब मकान तोड़े हैं।
जी जी।
हाँ, 18 से 20 के करीब करीब जो है मकान तोड़े हैं। यहाँ पर जो गुज्जर बकरवाल समुदाय से ताल्लुक़ रखने वाले एक्टिविस्ट भी हैं, राजनीतिक लोग भी हैं, हालांकि नौजवान हैं सारे, इन लोगों का भी एक बात पर ये लोग एक बात तो मानते हैं कि जितनी सियासी जमातें रही हैं उन्होंने हमेशा गुज्जर बकरवालों को एक वोट बैंक के तौर पर ट्रीट किया। अगर गुज्जर बकरवाल सिर्फ वोट बैंक नहीं होता तो शायद आज जेसीबी, शायद आज जेडीए की जेसीबी यहाँ नहीं चलती।